आइए जानते हैं कि gharelu nuskhe से इलाज करने में कौन-कौन सी आयुर्वेदिक औषधि का इस्तेमाल कर सकते हैं और उसे कौन-कौन सी बीमारी का इलाज किया जा सकता है। नंबर एक, बॉडी की फिटनेस। स्वस्थ और तंदुरुस्त रहने के लिए रोज़ाना सुबह खाली पेट आठ से दस पत्ते तुलसी के खाएं। बहुत से लोग बॉडी को फिट रखने के लिए health क्लब और जिम का सहारा लेते हैं। अगर इसके साथ हम अपनी लाइफ स्टाइल में सुधार कर और कुछ gharelu nuskhe अपनाकर भी अपने आप को फिट और एक्टिव रख सकते हैं। नंबर दो, चेहरे की देखभाल। बेसन में थोड़ा सा नींबू का रस, शहद और पानी मिलाकर एक पेस्ट बना लें। इस लेप को फेस पर लगाने से चेहरा सुंदर दिखने लगता है और स्किन ग्लो करती है। अगर आपके चेहरे पर दाग धब्बे और पिंपल्स हैं या फिर आपके चेहरे पर फेयरनेस क्रीम और ब्यूटी प्रोडक्ट्स इस्तेमाल करने की वजह से साइड इफ़ेक्ट्स हो गए हैं तो आप घर पर ही आयुर्वेदिक फेस पैक की मदद से इनका उपचार कर सकते हैं। अगर आप गोरा रंग पाना चाहते हैं तब भी आप फेस साफ करने के ये नुस्खे प्रयोग कर सकते हैं। नंबर तीन, बालों की देखभाल। बालों की देखभाल ना करने की वजह से बाल झड़ने, बालों में डैंड्रफ और गंजापन जैसी समस्या हो जाती है। अगर आप भी हेयर्स की किसी भी प्रॉब्लम से परेशान हैं तो आप होम रेमेडीज़ अपनाएं। कुछ ही दिनों में आपके बाल सुंदर और मुलायम होने लगेंगे। नंबर चार, मोटापा कम करने के उपाय। ज़्यादा मोटापा होने से शरीर को और भी कई बीमारियां होने का डर रहता है। आजकल के गलत खान-पान और बिजी लाइफस्टाइल की वजह से ज़्यादातर लोगों को पेट की चर्बी बढ़ने की शिकायत होती है, जिससे वज़न बढ़ता है। वैसे तो मोटापा कम करने के लिए रोज़ाना योग और एक्सरसाइज करना बेहद ज़रूरी है, पर हम कुछ gharelu nuskhe अपनाकर भी तेज़ी से मोटापा कम कर सकते हैं। नंबर पाँच, हाइट बढ़ाने के उपाय। कई बार वज़न ज़्यादा होने के कारण भी हाइट नहीं बढ़ती। अगर आपकी बॉडी का मोटापा ज़रूरत से ज़्यादा है तो हाइट बढ़ाने के लिए पहले आपको मोटापा कम करना होगा। और कई बार हार्मोन्स और जेनेटिक डिसऑर्डर की वजह से भी कद लंबा नहीं हो पाता। जानिए लंबाई बढ़ने के gharelu nuskhe कौन से हैं। नंबर छः, मोटा होने के उपाय। अगर आप अपने दुबले पतले शरीर से परेशान हैं और अक्सर यही सोचते हैं कि मैं खाता पीता तो बहुत हूँ फिर भी मोटा नहीं हो रहा, तो आप वेट बढ़ाने के इन घरेलू नुस्खों को अपनाएं। कुछ ही दिनों के प्रयोग से आपको फ़र्क दिखने लगेगा। नंबर सात, बवासीर का इलाज। बवासीर को पाइल्स भी कहते हैं, जिसका सबसे बड़ा कारण कब्ज होता है। खूनी बवासीर होने पर टॉयलेट में बहुत ज़्यादा ब्लड आता है, जिसे देखकर रोगी घबरा जाता है। ब्लड को रोकने के लिए 10 से 12 गरम काले तिल को मक्खन के साथ लें। जाने पाइल्स का ट्रीटमेंट आयुर्वेद और होम्योपैथिक से कैसे करें।
नंबर आठ, प्रेगनेंसी केयर tips. किसी भी औरत के लिए माँ बनना जीवन का सबसे बड़ा सुख होता है, इसलिए गर्भावस्था में प्रेग्नेंट वुमेन को किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और कौन-कौन से उपाय करके नॉर्मल डिलीवरी हो सकती है, ये जानना बहुत ज़रूरी है। और ये भी जानें कि प्रेगनेंसी के पहले तीन महीने में बच्चे की ग्रोथ कैसे होती है। नंबर नौ, शुगर का इलाज कैसे करें। ब्लड शुगर को इंग्लिश में डायबिटीज़ कहते हैं और इसे कंट्रोल करने के लिए और जड़ से ख़त्म करने के लिए व्हीट ग्रास, गिलोय, करेला, एलोवेरा, तुलसी, आंवला और जामुन के पत्ते मिलाकर जूस बनाकर पिएं। शुगर का उपाय करने में दालचीनी और मेथी के दाने का प्रयोग भी काफ़ी फ़ायदा करता है। नीम के पत्ते खाली पेट खाने से भी शुगर दूर होती है। नंबर दस, गर्मी और लू से बचने के उपाय। गर्मी में लू से बचने के लिए घर के बाहर जाते समय सिर को किसी कपड़े से अच्छे से ढक लें और कभी खाली पेट घर के बाहर न जाएं। जलजीरा, धनिया, प्याज, इमली का पानी, खीरा और गाय का दूध का प्रयोग गर्मी से बचाए रखता है। गर्मी में पित्त और घमौरियाँ होने पर आंवले के रस में घृत कुमारी मिलाकर पिएं। नंबर ग्यारह, पथरी का इलाज। पथरी के दर्द से राहत पाने और पथरी का उपचार करने के लिए हल्दी का उपयोग सबसे उत्तम है। दो ग्राम गुड़, गाजर की कांजी और एक ग्राम हल्दी मिलाकर खाने से पथरी गलकर निकल जाएगी। जानें और कौन-कौन से घरेलू उपाय करके गुर्दे, किडनी, गॉल ब्लैडर की पथरी निकाल सकता है। नंबर बारह, पेट में गैस। काला नमक, जीरा, अजवाइन और छोटी हरड़ को बराबर मात्रा में और पीसकर खाना खाने के बाद हल्के गुनगुने पानी के साथ दो से पाँच ग्राम तक की मात्रा में लें। दालचीनी का पाउडर पानी के साथ लेने पर दस्त और गैस से निजात मिलती है। नंबर तेरह, पीलिया के इलाज के नुस्खे। लिवर की कमज़ोरी के कारण पीलिया की शिकायत हो जाती है और जब ये समस्या बढ़ जाए तो काला पीलिया होने का खतरा होता है, जिसे हम हेपेटाइटिस बी भी कहते हैं। घर पर मूली के पत्तों का रस निकालकर पीने से जिगर को ताकत मिलती है, पेट की गर्मी खत्म होती है और पीलिया से राहत मिलती है। जाने पीलिया का उपचार करने के कुछ और नुस्खे। नंबर चौदह, मुंह के छाले का उपाय। मुंह में गालों पर और होठों पर छाले होने पर मुलेठी के चूर्ण को शहद में मिलाकर छालों वाली जगह पर लगाएं और इससे निकलने वाली लार को बाहर निकाल दें। नंबर पंद्रह, लकवा का देसी इलाज। लकवा का अटैक आने पर 50 से 100 ग्राम तिल का तेल लें और उसे हल्का गर्म करके रोगी को पिलाएं और लहसुन को छीलकर चबाने को दें। साथ ही शरीर के जिस हिस्से पर लकवा हुआ हो उस पर सेक करें।
नंबर सोलह, कब्ज़ के gharelu nuskhe. कब्ज़ होने पर ज़्यादा पानी पिएं। फ्रूट्स में अमरूद और पपीता खाएं और एक गिलास हल्के गर्म पानी में एक नींबू निचोड़कर पीने से पुरानी कब्ज़ भी खुल जाती है। नंबर सत्रह, स्वाइन फ्लू का इलाज। स्वाइन फ्लू के ट्रीटमेंट के लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि अपने घर के आसपास साफ़ सफाई रखें। तुलसी के पत्ते, गिलोय की बेल, कपूर और मेंथोल का इस्तेमाल स्वाइन फ्लू से बचाव और उपचार के लिए कर सकते हैं। जानें अपनी फैमिली को कैसे स्वाइन फ्लू से दूर रखें। नंबर अठारह, दिल का दौरा का उपाय। जिन लोगों का दिल कमज़ोर है या कोई दिल की बीमारी और ब्लॉकेज से पीड़ित हैं, उन्हें हार्ट अटैक का आने का खतरा ज़्यादा होता है। ऐसे रोगियों को लौकी का जूस, लौकी की जूस में तुलसी और पुदीना मिलाकर पीने से ज़्यादा फ़ायदा होता है। नंबर उन्नीस, कैंसर का इलाज। कैंसर में mouth cancer, liver cancer, oral cancer, breast cancer, throat cancer, cervical cancer कुछ ऐसी बीमारियां हैं जिनसे लोग काफ़ी पीड़ित होते हैं। कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए देसी गाय का मूत्र बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। कैंसर के मरीज़ को दिन में दो से तीन बार गौमूत्र पीना चाहिए। नंबर बीस, गठिया का उपाय। गठिया की बीमारी में जोड़ों में और घुटनों में बहुत तेज़ दर्द होता है और कई बार चलना फिरना भी नहीं हो पाता। गठिया के दर्द में लहसुन, अश्वगंधा, अखरोट, अमरूद का प्रयोग बहुत कारगर है। बाबा रामदेव के बताए हुए योग करने से भी जोड़ों का दर्द ठीक होता है। नंबर इक्कीस, डेंगू बुखार के नुस्खे। डेंगू का बुखार मच्छर के काटने से होता है, जिसकी वजह से ब्लड में प्लेटलेट्स की कमी हो जाती है। गिलोय, व्हीट ग्रास, अनार, पपीते के पत्ते और तुलसी मिलाकर जूस पीने से डेंगू का इलाज करने में रामबाण का काम करता है। नंबर बाईस, सर्दी जुकाम के gharelu nuskhe. शहद के साथ अदरक का छोटा सा टुकड़ा खाने से सर्दी और जुकाम में आराम मिलता है। एक ग्राम हल्दी और 20 से 25 ग्राम आंवला मिलाकर लेने से सर्दी जुकाम और कफ में तुरंत आराम मिलता है। नंबर तेईस, पेट की बीमारियों की होम रेमेडीज़। पेट में दर्द, पेट में गैस, दस्त पेट की कुछ बीमारियां हैं। पाचन क्रिया ठीक से काम ना करने पर ये बीमारियां अक्सर हमें परेशान करती हैं। घर में इस्तेमाल होने वाली कुछ चीज़ों के प्रयोग से हम पेट की गैस, दस्त और दर्द से छुटकारा पा सकते हैं। एलोवेरा का juice, lemon tea, green tea, अजवाइन, सेंधा नमक, ज़ीरा, पिसी हुई काली मिर्च और नींबू का सही इस्तेमाल से हम पेट की बीमारियों से बच सकते हैं। एलोवेरा और आंवला का जूस मिलाकर पीने से ब्लड साफ होता है और पेट की सभी बीमारियां दूर होती हैं। नंबर चौबीस, मुंह की बदबू।
बहुत से लोग जानना चाहते हैं कि बैड ब्रेथ यानी कि मुंह की बदबू का उपाय करने के लिए क्या करें। रोज़ाना ग्रीन टी पीना, ज़्यादा पानी पीना, जामुन के पत्ते और तुलसी के इस्तेमाल से हम बदबू की शिकायत से निजात पा सकते हैं। मुंह की बदबू तुरंत दूर करने के लिए दालचीनी का टुकड़ा मुंह में रखें। नंबर 25, लीवर के उपाय। लीवर की गर्मी को दूर करने के लिए गाजर और पालक का जूस को दिन में दो बार पिएं। इस उपाय से लीवर की कमज़ोरी दूर होती है, लीवर की सूजन कम होती है और फैटी लीवर का इलाज होता है। नंबर 26, नेक पेन की होम रेमेडीज़। गर्दन में दर्द होने पर जैतून के तेल को गुनगुना करके गर्दन की मालिश करें। नेक का दर्द ठीक करने के लिए एक्सरसाइज और योग गुरु बाबा रामदेव की योगा tips भी तरह कर सकते हैं। नंबर 28, दांत दर्द के उपाय। दांत में दर्द, मसूड़ों से खून निकलना, दांत पीले होना, पायरिया और दांतों की कोई भी बीमारी में गेहूं के ज्वारे का प्रयोग उत्तम है। इसके अलावा नीम का दातुन से दांत साफ करने पर भी मुंह की बीमारियों से छुटकारा मिलता है। नंबर 29, एसिडिटी कैसे दूर करें? अश्वगंधा और गिलोय ऐसी आयुर्वेदिक औषधि है जो एसिडिटी और पेट में जलन का इलाज करने में रामबाण का काम करती है। जानें इनका इलाज कैसे करें। गुड़ में थोड़ी अजवाइन मिलाकर लेने से एसिडिटी से छुटकारा मिलता है। नंबर 30, ब्लड प्रेशर के gharelu nuskhe. हाई बीपी कंट्रोल करने की होम रेमेडीज़ में गिलोय, आंवला, लीची, तरबूज, गेहूं के ज्वारे और गाजर का मुरब्बा कारगर है। होम्योपैथिक मेडिसिन के इस्तेमाल से भी बीपी की समस्या दूर कर सकते हैं। नंबर 31, भूख बढ़ाने के लिए क्या करें? भूख कम लगना मतलब कम खाना खाना, जिससे शरीर को ज़रूरी पोषक तत्व नहीं मिल पाते और कमज़ोरी आने लगती है। कब्ज़, एसिडिटी, पेट में गैस और जलन के कारण भी भूख कम लगती है। एक गिलास पानी में ज़ीरा पाउडर, काला नमक और सफ़ेद नमक मिलाकर पीने से भूख बढ़ने लगती है। दोस्तों, उम्मीद है आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों और परिवार के साथ शेयर भी ज़रूर करें। इसी तरह की जानकारी वाली वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।